हमारे यहां के टैन में बैराज है, बन्बसा का बैराज है, हमारा किछा का बैराज है, बैगुल वाला है, इन सभी का जो भी पुन्दोनिर्माण का कार्य होना है, वो पुन्दोनिर्माण का कार्य हो जाएगा, वाटर स्पूर्ट की बहुत सारी गतिदिया, जितको चलने में अनावस्य ग्रूप से कई बार अर्चने आ जाती थी उसका समाधान मानि मुख्मंजरी जी ने आधियों की जी ने वहीं पर तत्कारी ग्रूप से उसी बैठक में कर दिया था इसके साथ साथ जो पन्विकास निगम का हमारे यहां पैसा मिलना था वह पैसा भी उसी दिन हमको मिल गया था और इसके साथ ही जो परिवन निगम का पैसा था खादे विभाद की कुछ चीज़ें की उन सभी का समाधान हो गया है वाटर स्पोर्स की गतिविदिया जो नहीं चल पाती थी जो गंग नहर हो जाहे हमारा नानक मता का डैम हो इसके साथ साथ बैगुल डैम हो उन सभी पर हो गया है और आज आपने देखा आप सब के समथ एक उधारट की दो सरकारे एक होने से और डबल इंजन, क्रिपल इंजन, पहले हम डबल इंजन कहते थे टिपल इंजन एक टिर्पल इंजन की सरकार ने पिछले 21 सालों से जो मामला जो समाधान नहीं हो पारा था जो उद्धन थी उसको सुल्याने का काम किया है मैं आप सब लोगों के समथ मानदी मुद्धन मंतरी आदियोगी आदितनाजी का बहुत हर्दे की गहराईयों से आप इंदन करता हूँ और इसे अंदरोग करता हूँ कि आप सब पसंदोगे मित्रों पदान मंतरी मोदी जी के एक भारत स्रेश्ट भारत की जो परिकल्पना है आज यहां पर उत्रप्रदेश और उत्राखन सरकार ने दस्कों से चली आ रही एक समस्या का समाधान किया है जब पलकनंदा होटल जो उत्रप्रदेश परेटन विभाग का था और लाभांस में चलने वाला होटल था आपसी सहमती से आज अलकनंदा होटल हम लोग उत्राखन सरकार को समर्पित कर रहे हैं और उत्रप्रदेश परेटन विभाग को और उत्रप्रदेश वास्यों के लिए यहां पर भागिरती की नाम पर एक नया परेटन आवास ग्रे उपलब्द करवा रहे हैं यहां आपसी सहमती का एक उत्कृष्ट उधारन हो सकता है हमने आपसी सहमती से इस कारे को किया जो मामला दस्कों से चला रहा था नयायले में चला था बातचीत से सारे रास्ते समाप्त हो चुके थे फिर नयायले में जाना पड़ा लेकिन एक पार्टी की एक समान विचारधारा की सरकार होने के करण आपसी सहमती से हम लोगों ने इस समस्या का समाधान किया जिसमें अलकनंदा होटल उत्राखन सरकार को जाएगा उत्राखन सरकार उत्तरप्रदेश सरकार को लैंड उपलब्द करवाएगी और उत्तरप्रदेश सरकार उस लैंड पर फिर अपने ले एक नया प्रेटन आवास ग्रे वहाँ पर बनाएगी जिससे प्रेटन विभाग की गद्विदियों को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी और आज ये कारे यहाँ पर संपन हुआ है मुझे उतरपदेश वाज़ियों के लिए भागर थी प्रेटन आवास ग्रे सौंपते वे धिर्दे से अनद के नभोती हो रही है और साथ साथ मानिय मुख्य मंत्री सी पुसकर सिंग धामी जी के नित्रित्व में आज यहाँ पर उतराखंड विकास की जिन नई उचाईयों को छूड़ा है उन नई उचाईयों के साथ यहाँ के विकास में अलगनंदा होटल भी एक योगदान देगा क्योंकि प्रेटन विकास की तमाम सम्महमने उतराखंड के अंदर है और इस राज्य ने जिसने अब तक अपनी 20 वरसे की यात्रा पूरी की है इस यात्रा के विकास के लिए उसे बहुतिक संसाधन भी चाहिए उस बहुतिक संसाधन के दिस से आज यह होटल यहाँ पर उपलब्द करवाया जा रहा है मैं धने बात हूंगा धामी जी को जिन्होंने बहुती सहस्पा सरल्पा के साथ इन समस्याओं के समाधान के लिए आगे आकर के और उस समस्या के समाधान के लिए एक सकारत्म करुक अपनाया यह सुरवाद यह देबी पांच वरसे पहले इसी प्रवेन सिंग रावजी ने प्रारम की थी और यह प्रकरिया चल लई थी बाचीप आदकारी कस्तर पर चल लई थी चीप सेकेटरी कस्तर की बैठिकें भी हो चुकी थी लेकिन बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं जो नौकर साही कस्तर पर नहीं बलकि राजबितिक समाधान निकालने होते हैं और हम लोगों ने, दोनों ने नौबर दोजार इकीस में इस समस्या को बैठ करके आपसी समती से समाधान निकाला आज एक कारे यहांपर मुझे सौंटेवे हारतिक परसंदा के अन्दोती हो रही है एक समस्या का समाधान यहांपर जो हम लोगों ने आज से चार महापूर वखुनों में कहा था आज हरिद्वार में वो फूरा हो रहा है ऐसे ही अन्य समस्याओं का समाधान भी हम इसी प्रकार से करेंगे हम सब की भावनाएं एक भारत स्रेश्ट भारत की होनी चाहिए हम सब मिलकर के एक भारत स्रेश्ट भारत की परिकल्पना को कैसे साकार कर सकते हैं इसके लिए आउस्यक है कि आपसी कुछ मदभेदों से ओपर उढ़कर के हमें कारे करना होगा और आपसी मदभेदों से ओपर उढ़कर के जब हम कारे करने की बात करते हैं तो सौभाई पुर्फ से हमें राजनितिक संकीरता से उपर उटनाई होगा ये उन सभी राज्यों के लिए गुधाना बन सकता है जहां पर आपसी सहमती से कोई विवाद का समाधान नहीं हो पाता है क्या कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड ने कैसे किया है खालक नंदा होटल का हो चुका है इससे पहले रोड़देश की समस्या बन निगम से जुड़ीवी समस्या आवास विवाद से जुड़ीवी समस्या जब हम नौमबर एकीस में मिलेते उस समय हम लोगों ने इस सभी का समाधान किया था और आने वाले समय में जो बाकी बच्ची वी चीजे हैं उसका भी समय बन भे ढंग से सैतांतिक सेमती बन चुके ब्याभारिक ध्रातर पर उसको उतारने की कारवाई भी दोनों लोग बिन करके करेंगे आज इसी दिस से हाँ पर हम लोग आये हैं कि भागरिती प्रेटन आवास ग्रे अब उतरप्रदेश सरकार उसको उतरप्रदेश का परेटन विभाग उसको संचालित करेगा और अलकनंदा होटल कि चाभी मैंने आज यहां के माने मुख्यमंत्री जी को सौंपी है